हेलो दोस्तों मैं गरीमा आप सभी का स्वागत है दे एंगल में सोशल मीडिया पर आजकल ऐसा दोर चल रहा है कि सबको बुड़ा बनने का शौक चड़ा है लेकिन हाली में एक एप आया है उसका नाम है फेस एप और आजकल इतना जादा लोग उसे यूज कर रहे हैं कि बॉलिवूड एक्टर्स भी अपना इसमें फिल्टर लगा के फोटो अपलोड कर रहे हैं लेकिन इसी के चलते एक और खबर आ रही है कि इस एप से हमारा डेटा लीक हो रहा है तो चलिए जानते हैं इस खबर की क्या है सच्चाई फेस एप एक रश्यन दुआरा बनाई गई एप है मशीन लर्निंग और अल्गोरिफम्स इस्तमाल करती है आपके चहरे पर एक ओल्ड एज फिल्टर लगाने के लिए ये वैसी ही टेकनोलोजी है जो स्नैपचेट और इंस्टाग्राम फिल्टर में इस्तमाल की जाती है हम इंस्टाग्राम और स्नैपचेट पर बिना इंटरनेट के ही फिल्टर इस्तमाल कर लेते हैं लेकिन मैं आपको बता दू कि जो Face App है उसको हम बिना इंटरनेट के इस्तमाल नहीं कर सकते जब आप इस App से फोटो लेते हैं तब ये App आपकी फोटो को सर्वर पर भेजता है फिर फिल्टर लगा कर उसके बाद ये आपके पास आती है अब किसी ने क्या ट्यूट किया कि आप अगर ये App इस्तमाल करते हो तो ये आपके फोन की सारी फोटो और सारा डेटा रशियन के पास चला जाएगा और फिर वो आपके डेटा के साथ कुछ भी कर सकते हैं अब इस Face App बनाने वालों ने कहा कि वो उसी फोटो को अपलोड करते हैं जिस पे आप फिल्टर लगाना चाहते हो उन्होंने कहा कि किसी को शक हो रहा हो तो वो Network Sniffing Tool का इस्तमाल कर कि खुद चेक कर सकते हैं कि वो सारी फोटो को अपलोड नहीं करता है फिर कुछ लोगों ने चेक भी किया और फिर कन्फर्म भी किया कि वो खाली एक ही फोटो को अपलोड करते हैं आपने देखे हमारी ये खास रिपोर्ट और जानने के लिए देखते रहे दव एंगल